Hey, hello everyone, welcome to Chemistry Untold. So well, homogeneous catalysis में एक और CATALYST की बात करते हैं और एक और प्रोसेस की बात करते हैं जिस प्रोसेस को कहा जाता है OXO PROCESS. Uh, इसका दूसरा नाम होता है HYDROFORMYLATION PROCESS. वेल, इसको HYDROFORMYLATION इसलिए भी कहा जाता है कि हम यहाँ पे एक, uh, कार्बोनिल ग्रुप को और एक हाइड्रोजन को एक डबल बॉन्ड के अक्रॉस ऐड करेंगे और हम यहाँ पर एक CATALYST यूज़ करेंगे जो हमारा एक HOMOGENEOUS CATAYST होगा और एक तरीके से आप इसको कह सकते हो ORGANOMETALLIC CATALYST होगा जो हमें एल्डिहाइडिक प्रोडक्ट देने वाला है। हमको यहाँ पे ALDEHYDE प्रोडक्ट मिलेंगे, दो ALDEHYDE प्रोडक्ट मिलते हैं, एक हमको मिलता है एन और एक हमको मिलता है आइसो। तो हमारा जो एन प्रोडक्ट होता है, आई होप आपको एन का मतलब समझते हो, लीनियर प्रोडक्ट जो हमारे पास होता है, नॉन ब्रांच जिसको हम कहते हैं, वो हमारा मोर डिजायरेबल प्रोडक्ट होता है रेदर देन हमारा आइसो या ब्रांच प्रोडक्ट जो हमें मिलता है। वेल, इस, अ, CATALYST का जो इन्वेंशन था या इस CATALYST के बारे में, अ, रॉलिन सर ने किया था 1938 में, और इसका जो मैकेनिज्म है, इस CATALYST का जो मैकेनिज्म है कि किस तरीके से इस पूरे प्रोसेस को, इसकी जो कैटालिटिक साइकिल है उसको डिज़ाइन करने का काम हेक एंड ब्रेस्लो ने किया था। ठीक है, सो ये दो तीन साइंटिस्ट आप कह सकते हो जो इस चीज़ में इन्वॉल्व थे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं CATALYST की। हमारा CATALYST क्या है? एक्चुअली जो CATALYST हम यहाँ पे यूज़ करते हैं वो एक क्लस्टर है जिसको आप बाई न्यूक्लियर क्लस्टर कह सकते हो। मतलब यहाँ पे मेरे पास कोबाल्ट होगा जिसके साथ आपके पास चार कार्बोनिल ग्रुप इस तरीके से अटैच होंगे। यहाँ पे मेरे पास चार कार्बोनिल ग्रुप होते हैं, ठीक है। और जो पांचवा बॉन्ड होगा वो एक और कोबाल्ट के साथ होगा जिसके पास फिर से मेरे पास चार कार्बोनिल ग्रुप इस तरीके से अटैच्ड होंगे। मतलब इसका जो फॉर्मूला अगर मैं लिखूंगा तो इसका जो फॉर्मूला निकल के आएगा कोबाल्ट 2 टाइम्स है और कार्बोनिल कुल मिलाकर 8 टाइम प्रेजेंट है। अब ये जो कंपाउंड है पूरा ये 18 ELECTRON RULE फॉलो करता है। कैसे करता है आप यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए हम सबको पता है जो कोबाल्ट है, हमको पता है ऑक्सीडेशन नंबर और न्यूट्रल मेथड, दो हमारे पास मेथड होते हैं जिससे हम किसी भी मेटल का या किसी ORGANOMETALLIC COMPOUND का हम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसको इफेक्टिव एटॉमिक नंबर रूल कहते हैं, EAN RULE जिसको हम कहते हैं, उसके दो तरीके होते हैं, एक ऑक्सीडेशन मेथड होता है और एक नॉर्मल न्यूट्रल मेथड होता है। मैंने इसका एक वीडियो बनाया हुआ है, आप अगर आप जाके चेक करेंगे तो आपको एक वीडियो मिलेगा ये। अब यहाँ पे कोबाल्ट का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो तो देखो Sachin Tendulkar very creative man Feroz Shah Kotla, CO, CO मतलब क्या हो गया 7, मतलब इसके अंदर डी सेवन होगा। इसको ऐसे याद रखने का तरीका है, Sachin Tendulkar very creative man Feroz Shah Kotla में नीदरलैंड से कप जिताया। मैं लिख के बता देता हूँ, Sachin Tendulkar very creative man Feroz Shah Kotla में नीदरलैंड से कप जिताया। तो यहाँ पे D one, D two, D three, D four, D five, D six, D seven, तो मेरे पास जो है ये डी सेवन का है और एस में भी हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इसका वैलेंस शेल में अगर मैं इलेक्ट्रॉन काउंट करना स्टार्ट करूं तो वैलेंस शेल में इसके पास कितने हो गए, 7 8 9, तो मेरे पास 9 इलेक्ट्रॉन तो हो गए कोबाल्ट के। अब हर कार्बोनिल, क्योंकि कार्बोनिल एक न्यूट्रल लिगेंड है, एक न्यूट्रल लिगेंड है, वो 2 इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन करेगा। तो अगर आप यहाँ पे इसको मैं ज़रा यहाँ से इरेज कर देता हूँ, चलो भाई तुम हट जाओ, Sachin Tendulkar very creative man, Firoz Shah Kotla. ये तो हम यार इलेवन स्टैंडर्ड को पढ़ाते हैं कैसे बाय हार्ट करने का ट्रिक्स होता है, ठीक है, काफ़ी मज़ेदार ट्रिक्स हैं इसके। तो कैसे याद रखोगे, मेरे पास कोबाल्ट का कंट्रीब्यूशन जो है वो तो कितने का हो गया, नौ इलेक्ट्रॉन का हो गया। मैं एक एक कंपा एक ग्रुप की बात कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे आधा इसको डिवाइड कर लो। तो उसके बाद मेरे पास एक कोबाल्ट के साथ चार लिगेंड लगे हुए हैं, मतलब प्लस फोर इंटू टू कर दो तो मेरे पास टोटल कितना आएगा, नाइन प्लस यहाँ पे आ जाएगा आठ, और नौ और आठ तो सत्रह होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन कहाँ से आया, तो अब आप समझने की कोशिश करो। देखो कोबाल्ट ने अपना एक इलेक्ट्रॉन इस कोबाल्ट के साथ भी शेयर किया है, तो इस इलेक्ट्रॉन को भी इस कोबाल्ट के काउंट में काउंट करना पड़ेगा। तो 17 प्लस अब मैं एक करूँगा तो मेरे पास कितना आता है, 18 इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं। तो ये पूरा क्लस्टर में जब कोबाल्ट कोबाल्ट के साथ एक सिंगल बॉन्ड बनाता है तो ये पूरा क्लस्टर में हर एक कोबाल्ट अपना 18 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करता है, जिसको हम कहते हैं 18 इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है। तो इवन दो ये हेक्सा कोऑर्डिनेटेड नहीं है, ये ऑक्टाहेड्रल कंपाउंड नहीं है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि अठारह EAN RULE फॉलो करना मतलब वो ऑक्टाहेड्रल होना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने ये पढ़ा है ना कि सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन फॉलो करने वाले मोस्टली कौन होते हैं, स्क्वायर प्लेनार होते हैं। ऐसा हम लोगों ने यूजुअली एक नोशन स्टूडेंट्स बना के रखते हैं कि 16 इलेक्ट्रॉन फॉलो करेगा तो स्क्वायर प्लेनार होगा और 18 इलेक्ट्रॉन अगर वो फॉलो करेगा तो वो क्या होगा, वो ऑक्टाहेड्रल होगा। भाई ऐसा नहीं होता है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ऑक्सीडेशन स्टेट पे डिपेंड करता है, वो मेटल कहाँ का है, वो सीरीज में लेफ्ट हैंड साइड में है कि वो राइट हैंड साइड में है, टुवर्ड एस ब्लॉक है कि टुवर्ड पी ब्लॉक है, उसके खुद के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं और कितने उसके पास बचे हुए हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मैटर करती हैं। तो यहाँ पर ये मेरा अठारह इलेक्ट्रॉन कंपाउंड है। तो साइकिल जब स्टार्ट होती है कैटालिटिक साइकिल, तो सबसे पहला साइकिल स्टार्ट यहीं से होता है कि मेरा हाइड्रोजन आता है, पहला मॉलिक्यूल हाइड्रोजन का आएगा और वो इस कंपाउंड को ब्रेक डाउन करता है। तो मेरा पहला ही ब्रेक डाउन यहाँ से होता है कि एक हाइड्रोजन यहाँ जाके अटैक करेगा, दूसरा हाइड्रोजन यहाँ जाके अटैक करेगा और मुझे जो कंपाउंड मिलेगा वो H cobalt C O four times. ये मेरे पास अब मेरा एक, ये अब मेरा एक्टिव CATALYST है। ये मेरा क्या है, एक्टिव CATALYST. तो आप यूँ समझ सकते हो ये रिजर्वॉयर था जिसमें से मैंने एक्टिव CATALYST को यहाँ पे बाहर निकाल दिया। अब इसके बाद मेरी साइकिल स्टार्ट होती है। तो देखो सबसे पहला काम मेरे पास यही होता है कि मेरा जो एच है, जो मेरा कोबाल्ट है और जो मेरे पास सी ओ फोर टाइम्स है, भाई ये तो अठारह EAN RULE फॉलो करता है। अब अगर कोई चीज़ अठारह EAN RULE फॉलो करती है वो तो स्टेबल हो जाती है। तो हमारा कैटालिटिक साइकिल का फंडा ही क्या होता है, कैटालिटिक साइकिल का फंडा हमारा यही होता है कि हमारे पास एक CATALYST जो होता है उसके पास एक, एक अनसेचुरेशन होना चाहिए। अनसेचुरेशन का मतलब होता है कि वो इलेक्ट्रॉनिकली सेचुरेटेड नहीं होना चाहिए, वो अनस्टेबल होना चाहिए किसी तरीके से। तो यहाँ पर मेरा जो कोबाल्ट है वो क्या करता है, सबसे पहले, सबसे पहले वो एक कार्बोनिल ग्रुप को वहाँ से निकालता है। जैसे ही वो एक कार्बोनिल ग्रुप को वहाँ से निकालेगा तो मेरे पास कोबाल्ट है, हाइड्रोजन है और मेरे पास सी ओ हो जाता है। मतलब अब अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं तो मेरे पास कोबाल्ट है तीन चार, तो मैं कह सकता हूँ मेरे पास यहाँ पे सीओ लगा हुआ है, मेरे पास यहाँ पे सीओ लगा हुआ है, मेरे पास यहाँ पे सीओ लगा हुआ है और मेरे पास यहाँ पर सिर्फ हाइड्रोजन है। तो ये 18 इलेक्ट्रॉन से 16 इलेक्ट्रॉन कंपाउंड बन गया। मतलब अब इसके पास एक ऐसी वैकेंट साइट जनरेट हो गई है। अब अगर इसको मैं ऐसे स्क्वायर प्लेनर ना बना के इसको मैं ऐसे भी बना के रखूं just for sake of understanding कि जो मेरा कोबाल्ट कार, कोबाल्ट था जिसके पास एक कार्बोनिल था, दूसरा कार्बोनिल था, तीसरा कार्बोनिल था, तीसरा कार्बोनिल, चौथा कार्बोनिल था और पांचवा मान लेते हैं हाइड्रोजन था। तो अब मेरा एक कार्बोनिल वहाँ से निकल गया है और उस एक कार्बोनिल की जगह पे एक वैकेंट साइट क्रिएट हो गई है। तो अब ये बन गया है 16 इलेक्ट्रॉन का कंपाउंड। और हम सबको पता है जो 16 इलेक्ट्रॉन कंपाउंड होता है वो अनसेचुरेटेड होता है, मतलब वो अभी भी स्टेबल नहीं है, तो वो किसी न किसी के साथ जुड़ने की कोशिश करेगा, अपना 18 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड, 18 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने की कोशिश करेगा। तो हमारी पूरी कहानी स्टार्ट इसी से होती है। तो मैं स्ट्रक्चर हटा दे रहा हूँ, मैं सिर्फ फॉर्मूला लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास ये जो कंपाउंड बना ये 16 इलेक्ट्रॉन है और मैं कह सकता हूँ अनसेचुरेटेड है अभी भी ये, क्योंकि ये 18 इलेक्ट्रॉन पूरा नहीं किया है। अब सबसे पहला काम यहाँ पर क्या होता है, मेरे पास ALKENE आएगा और ALKENE आकर इसके साथ बॉन्ड बनाएगा। कैसे बॉन्ड बनाएगा, मेरे पास कोबाल्ट होगा, मेरे पास यहाँ पर मान लेते हैं हाइड्रोजन होगा, यहाँ पे कोबाल्ट कार, कार्बोनिल होगा, यहाँ पे कार्बोनिल होगा, ऊपर कार्बोनिल होगा और नीचे यहाँ पर डबल बॉन्डेड मेरे पास कौन आके अटैच हो जाएगा, ये डबल बॉन्ड यानी एक कार्बोनिल का जगह जो खाली हुआ था उसकी जगह पे मेरे पास ALKENE आ जाएगा इस तरीके से। अब बहुत बच्चों ने मुझसे लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था कि सर जी ये जो ALKENE का बॉन्डिंग होती है ये कैसे होती है, आपने जो ये बनाई हुई है ये बॉन्ड कौन सा बॉन्ड है। तो देखो मेटल और LIGANDS के बीच में दो तीन टाइप के बॉन्ड होते हैं। आप पहले तो इस चीज़ को समझो। मेरा जो मेटल होता है, अगर मेरे पास कार्बोनिल है उसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, वो lone pair of electron donate करता है। पर जो डबल बॉन्डेड सिस्टम होते हैं जैसे C H two double bond C H two, इनके पास जो पाई इलेक्ट्रॉन होता है वो अपना पाई इलेक्ट्रॉन मेटल के साथ शेयर करते हैं। देखो दो बॉन्ड होता है, एक जो बॉन्ड होता है वो होता है सिग्मा बॉन्ड, एक जो बॉन्ड होता है वो होता है पाई बॉन्ड। ये पाई बॉन्ड शेयर करते हैं, तो इस टाइप के बॉन्डिंग को हम पाई बॉन्डिंग कहते हैं। अब कहीं कहीं पे सिग्मा इलेक्ट्रॉन भी शेयर होता है, जैसे अगर मान लो मेरे पास है हाइड्रोजन बॉन्ड हाइड्रोजन और मेरे पास मेटल है, तो दोनों हाइड्रोजन अपना एक एक इलेक्ट्रॉन अगर इस मेटल के साथ शेयर करें तो इस टाइप की बॉन्डिंग को जो मेटल और इसके बीच में इसको सिग्मा बॉन्डिंग कहते हैं। तो इन LIGANDS को कहा जाता है सिग्मा डोनर, इनको कहा जाता है पाई डोनर जो पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डोनेट करते हैं, इनको कहा जाता है lone pair electron donor, lone pair electron donor, और इनको कहा जाता है सिग्मा डोनर। तो ये हमारे पास तीन अलग-अलग टाइप की बॉन्डिंग होती है, ठीक है। I hope ये पार्ट क्लियर हो गया, इसके लिए मुझे अलग से वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं है। पिछला जो मैंने WILKINSON CATALYST का वीडियो बनाया था उसमें कुछ बच्चों ने, कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे ये डाउट पूछा था, एक मैंने मैसेज रीड किए थे तो वहाँ पे किसी ने ये पूछा था, तो मैं उसका आंसर यहाँ दे रहा हूँ। अब यहाँ क्या होता है, जब भी ऐसी कोई सिचुएशन आती है और आपको अगर यहाँ कहीं हाइड्रोजन दिखता है, यहाँ ALKENE दिखता है, यहाँ पर एक रिएक्शन होता है जिसको कहा जाता है ALKENE इंसर्शन। क्या कहा जाता है? ALKENE इंसर्शन। अभी जो ALKENE इंसर्शन होता है इसको हम कहते हैं one two migratory insertion, one two migration. अब मैं वन टू माइग्रेशन लिख के छोड़ रहा हूँ कि यहाँ पर होता क्या है, मेरा हाइड्रोजन एक कार्बन के पास मेरा हाइड्रोजन चला जाता है तो मेरा दूसरा कार्बन जो है वो यहाँ पर बॉन्ड बना लेता है। अब इसमें अगर मैं आपको ऐसे बताऊं, मान लीजिए मेरा कंपाउंड कुछ इस तरीके से है कि यहाँ पर मेरे पास है सी एच टू, यहाँ पर मेरे पास है सी एच और यहाँ पे लगा हुआ है मेरे पास आर, तो हाइड्रोजन यहाँ अटैक करेगा और सी एच टू वाला जो है फर्स्ट कार्बन वो यहाँ चला जाता है, इसलिए इसको वन टू माइग्रेशन कहते हैं। मतलब मेरा मेटल पहले कार्बन के पे साथ बॉन्ड बनाता है और हाइड्रोजन दूसरे कार्बन के साथ बॉन्ड बना लेता है, तो इसको वन टू माइग्रेशन कहेंगे। अब ये जो वन टू माइग्रेशन हो गया यहाँ पे, इसकी वजह से मेरा बॉन्ड क्या हो जाएगा, मेरा कार्बोनिल का जो कंपाउंड है वो कैसा बन जाएगा, और रेड कलर लेता हूँ तो मेरे पास कोबाल्ट होगा, मेरे पास यहाँ पर कार्बोनिल है, मेरे पास यहाँ पे कार्बोनिल है, मेरे पास यहाँ पे कार्बोनिल है, और यहाँ मेरे पास सी एच टू हो जाएगा, ये वाला सी एच टू जो वहाँ अटैक कर चुका है, और डबल बॉन्ड छूट जाएगा, अब सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, उसके साथ हो जाएगा सी एच और उसके साथ लग जाएगा आर। तो अब तुमको नहीं लग रहा है यहाँ फिर देखो, अब ये बड़ी मुश्किल से अठारह इलेक्ट्रॉन वाला कंपाउंड बना था, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन से एटीन इलेक्ट्रॉन का कंपाउंड बना था। क्यों? सिक्सटीन था, एक वैकेंट साइट थी, अनसेचुरेटेड था, दूसरा आ गया। ये मत देखो ऑक्टाहेड्रल है कि नहीं, कुछ बच्चे अभी भी ये देख रहे होंगे, अरे सर ये तो ट्राइगोनल बायपिरामिडल है, ये तो ऑक्टाहेड्रल है नहीं, कैसे आप अठारह इलेक्ट्रॉन कह रहे हो। ज्योमेट्री डिसाइड नहीं करती है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन डिसाइड करते हैं। इस केस में पाँच लिगेंड लगे होंगे तो अठारह इलेक्ट्रॉन बनेगा, मैंने काउंट करके पीछे दिखा दिया आप लोगों को कैसे, पाँच बॉन्ड हैं फिर भी अठारह इलेक्ट्रॉन वाला है, तो पाँच बॉन्ड अगर हैं तो अठारह इलेक्ट्रॉन। अब यहाँ पर मेरा जो हाइड्रोजन चला गया है उसने अपना एक वेकेंट साइट क्रिएट कर दिया है। अब सिंस ये वेकेंट साइट क्रिएट हो गया है, अब तो ये अपना वैकेंसी फुलफिल करने का कोशिश करेगा, तो फिर से इस पिक्चर में कौन आ जाता है, फिर से इस पिक्चर में आ जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड यानी कार्बोनिल ग्रुप, और जो मेरा कंपाउंड अब मेरे को मिलता है दोबारा वो क्या मिल जाता है, मेरे पास कार्बो कोबाल्ट है, मेरे पास कार्बोनिल है, मेरे पास कार्बोनिल है, कार्बोनिल है, और यहाँ पर कार्बोनिल आ जाता है, और यहाँ पर मेरे पास हो जाता है C H two bond C H bond R. अच्छा यहाँ पे मेरे पास सी एच था तो अब सी एच टू हो जाएगा क्योंकि एक हाइड्रोजन और आ गया ना वहाँ पे, सी एच टू। अब देखो हमको लग रहा होगा सर अब तो कहानी खत्म हो गई, नहीं, प्रॉब्लम यहाँ भी है। ये जो कार्बोनिल ग्रुप है, एक प्रॉब्लम दिक्कत यही देता है, ये जो ALKENE आया तुम्हारा ये सबसे बड़ी दिक्कत देता है। हाइड्रोजन था तो हाइड्रोजन को खींचा, कार्बोनिल आया तो कार्बोनिल को भी खींचेगा। तुम बोलोगे सर पहले कार्बोनिल को क्यों नहीं खींचा, क्योंकि प्रेफरेंस में हाइड्रोजन है, एक प्रेफरेंस सीरीज भी होती है। यहाँ पर आपका हाइड्रोजन माइग्रेट करता है, हाइड्रोजन के बाद अगर माइग्रेशन का होगा तो किसका माइग्रेशन आता है, कार्बोनिल का। अब ये कार्बोनिल जो है ये भी, अब इस केस में क्वेश्चन ये उठता है माइग्रेशन करता कौन है। अब इस केस में प्रॉब्लम ये हो जाती है, देखो ध्यान से सुनना, मैं थोड़ा डिटेल में जा रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ पर हाइड्रोजन ने माइग्रेशन किया और हाइड्रोजन यहाँ पर आया, ठीक है, और ये बॉन्ड जाके बना लिया यहाँ पे, ठीक है। तो सारा काम किसने किया, सारा काम तो हाइड्रोजन ने किया, पर हम बोलते हैं क्या उसको, ALKENE इंसर्शन। यहाँ पर उल्टा होता है, यहाँ कार्बोनिल मूव नहीं करेगा, कार्बोनिल वही होगा, मेरा ALKENE, ये जो पूरा अल्काइल ग्रुप है, ये कंप्लीट ग्रुप, ये यहाँ से बॉन्ड तोड़ेगा और ये सी एच बॉन्ड जाके बना लेता है कार्बन के साथ। तो मेरा जो कंपाउंड मेरे को बनेगा वो कंपाउंड कैसा दिखेगा, कार्बन वहीं था, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन वहीं पे था, मेरे पास कोबाल्ट वहीं पे था, मेरे पास सी ओ वहीं पे था, मेरे पास सी ओ वहीं पे था, मेरे पास सी ओ वहीं पे था। ये वाली जगह अब फिर से खाली हो गई और यहाँ कौन आ गया, देख रहे हो सी एच टू, यहाँ आ गया सी एच टू, और कौन आ गया, फिर से आ गया सी एच टू, और उसके साथ कौन आया पीछे, ओ, पुछड़ी में आ गया आर। ठीक है, अब देखो क्या होती है प्रॉब्लम, फिर से सर ये तो दिक्कत हो गई। हाँ, तो अब फिर से पिक्चर में कौन आता है, फिर से पिक्चर में कौन आएगा, हाइड्रोजन। अब जैसे ही पिक्चर में हाइड्रोजन आता है, ये पूरा हाइड्रोजन एच टू आएगा, तो एक एच टू चला जाता है यहाँ पर और एक हाइड्रोजन चला जाता है यहाँ पर। देख रहे हो इसको, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन। तो जैसे ही हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, समझ रहे हो, तो मेरा फिर से मेरा मेन कंपाउंड बन जाता है। क्या बन जाता है, हाइड्रोजन सी ओ थ्री और कौन बन जाएगा, H, hydrogen cobalt C O three, hydrogen cobalt C O three, hydrogen cobalt C O three. तो मेरा एक्टिव CATALYST रीजनरेट हो जाता है। और जब ये यहाँ से टूटेगा तो मेरा बाई प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो मेरा बाई प्रोडक्ट बनेगा सी डबल बॉन्ड ओ, मतलब मेरा मेन प्रोडक्ट क्या बनेगा, सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे हाइड्रोजन लग गया, यहाँ पर लग गया सी एच टू, यहाँ पर लग गया सी एच, और यहाँ से ये आर चलता जाएगा। तो ये जो बना है मेरे पास, ये क्या बन गया, ये मेरे पास बन गया है ALDEHYDE, कहने से C double bond O H. तो मैं फिर से रिपीट करता हूँ प्रोसेस में क्या हुआ, मैं पूरा प्रोसेस रिपीट कर दे रहा हूँ। सबसे पहले मेरे पास मेरा CATALYST था जो कि क्लस्टर था, एक बाई न्यूक्लियर, दो न्यूक्लियस एक साथ जुड़े हुए थे, हाइड्रोजन आया, दोनों को तोड़ने का काम किया, एक्टिव CATALYST जनरेट किया। उस एक्टिव CATALYST जो कि 18 इलेक्ट्रॉन कंपाउंड था, उसने कार्बोनिल को वहाँ से निकाला धक्का मार के। अब वो 16 इलेक्ट्रॉन कंपाउंड बन गया, अनसेचुरेटेड था, अनसेचुरेटेड था, वहाँ पे आया कौन, वहाँ पर आ गया आपका ALKENE, यानी C H two double bond C H bond R, वो वहाँ पे आ गया। और जो जगह खाली हुआ कार्बोनिल का, उधर वो जाके अटैच हो गया। अभी जो ALKENE है यही पूरा रायता फैला देता है इस मॉलिक्यूल में। पहले हाइड्रोजन को अपने पास खींचेगा और ये यहाँ जाके बॉन्ड बनाएगा। तो पहला कार्बन मेटल के साथ, दूसरे कार्बन पे हाइड्रोजन, वन टू माइग्रेशन, क्या नाम देते हैं इसको, ALKENE इंसर्शन हो गया। तो एक जगह वहाँ खाली हो गई, जो एक जगह खाली हो गई वहाँ पे कार्बोनिल आता है, कार्बोनिल बैठ जाता है, फिर से ये रायता फैला देता है C H two C H two R. ये अपना जगह अब छोड़, हाइड्रोजन को खींचा ही था फिर भी खुश नहीं हुआ, अपनी जगह छोड़ के कार्बोनिल के पास जाके अटैक, इस बार ये जाता है वहाँ पे, पहले हाइड्रोजन आ रहा था, ये वहाँ पे जाके अटैक करता है, तो मेरे पास सी डबल बॉन्ड ओ यानी कार्बोनिल ग्रुप बन गया, और यहाँ पे सी एच टू की पूरी चेन यहाँ पे आके जुड़ गई, ये जगह खाली हो गई। अब सिंस वो जगह खाली हो गई, मेरा कोबाल्ट का जो कंपाउंड था, CATALYST था, वो अनसेचुरेटेड हो गया, फिर से हाइड्रोजन पिक्चर में आता है, हाइड्रोजन आने के बाद एक हाइड्रोजन यहाँ चला जाता है और दूसरा हाइड्रोजन उसमें चला जाता है, और मेरे पास ये मेरा एक्टिव CATALYST फिर से रीजनरेट होता है, तो साइकिल में घूमता रहेगा।
और यहाँ से मेरा कट के कौन बाहर निकल जाता है, मेरा कट के ALDEHYDE बाहर निकल जाता है। तो ये इस CATALYST का कैटालिटिक साइकिल है। आई होप ये पूरा OXO PROCESS जो HYDROFORMYLATION PROCESS है ये समझ में आया। What basically happened in HYDROFORMYLATION, देखो मेरे पास ALKENE था, ALKENE में आपने सबसे पहले हाइड्रोजन को ऐड किया और उसके बाद आपने कार्बन, कार्बोनिल ग्रुप यानी कार्बन मोनोऑक्साइड को ऐड किया। तो इस पूरे प्रोसेस में आप अगर देखो, मैंने यहाँ पे एक कार्बन, दो कार्बन, मान लेते हैं ये तीसरा कार्बन है, एक कार्बन, दो कार्बन और तीसरा कार्बन का चेन मैंने लिया था, तो एक कार्बन, दूसरा कार्बन, एक एक्स्ट्रा कार्बन का एडिशन हो गया। कौन सा, सीओ वाला। जब ये यहाँ से जुड़कर यहाँ गया तो तभी समझ लेना एक एक्स्ट्रा कार्बन उस, क्योंकि बाद में ये यहाँ से कटने वाला है, वहाँ पे हाइड्रोजन आएगा जो काटेगा उसको। तो हाइड्रोजन का एडिशन और कार्बोनिल, ऐसे मान सकते हो, हाइड्रोजन यहाँ पहला एडिशन हाइड्रोजन का यहाँ हुआ, दूसरा एडिशन हाइड्रोजन का यहाँ हुआ, तो एक तो डबल बॉन्ड के अक्रॉस हुआ, एक तो डबल बॉन्ड के अक्रॉस हुआ, और एक जो कार्बोनिल ग्रुप था उसके साथ जो आके वहाँ पे अटैच हुआ, तो उसको तो मैं नहीं कहूँगा कार डबल बॉन्ड के अक्रॉस हुआ, पर डबल बॉन्ड के एक जगह कैन यू सी यहाँ पर इस सी एच पे हाइड्रोजन आया, इस सी एच पर हाइड्रोजन आया, और ये जो सी एच टू था, कैन यू सी ये वाला सी एच टू जो था ये, इस पर कौन आया, कार्बोनिल आया। तो एक कार्बन पे हाइड्रोजन आया, दूसरे कार्बन पे कार्बोनिल ग्रुप आके अटैच हुआ। जो कार्बन यहाँ पे पहले कोबाल्ट के साथ अटैच था, ये कार्ब देखो ये वाला हाइड्रोजन जिसने लिया था, can you see hydrogen transfer यहाँ हुआ था, आर के साथ लगा हुआ, आर के साथ लगा हुआ, तो एक्स्ट्रा हाइड्रोजन इधर आया। अब ये जो कार्बन था मेरे पास सी एच टू जो यहाँ पे था, जो कोबाल्ट के साथ लगा हुआ था, उसने बॉन्ड बनाया, तो एक सी एच पे हाइड्रोजन आके अटैच हुआ और सी एच टू पे कार्बोनिल आके अटैच हुआ। तो मैं कह सकता हूँ डबल बॉन्ड के अक्रॉस, डबल बॉन्ड के अक्रॉस मैंने किसको ऐड कर दिया, कार्बोनिल ग्रुप को एंड हाइड्रोजन को, जिससे मुझे ये ALDEHYDE मिला। तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, HYDROFORMYLATION, HYDROFORMYLATION या OXO PROCESS, ठीक है। अब इस प्रोसेस के कुछ ड्रॉबैक्स हैं या डिसएडवांटेजेस हैं जो इंडस्ट्रियली हैं, मतलब हम पढ़ते हैं थियोरेटिकली उसको। क्या है, एक तो टेम्परेचर रेंज चाहिए 140 से 175 डिग्री सेल्सियस, ये फिर भी खुश नहीं होते हैं, ठीक है। दूसरा प्रेशर चाहिए 200 एटमॉस्फेयर का रिक्वायरमेंट है। अब यहाँ आ जाती है ग्रीन केमिस्ट्री का फंडा, मतलब CATALYST ऐसा होना चाहिए जिसको एनर्जी कम लगे, कम इन्वेस्टमेंट हो, प्रेशर कम लगे, रूम टेम्परेचर पे वो CATALYST का काम करे, ग्रीन CATALYSIS जिसको हम कहते हैं। तो वो ग्रीन केमिस्ट्री की वजह से हम इसको डिसएडवांटेजेस मान लेते हैं। दूसरा, हमको यहाँ पे ब्रांच इन ALDEHYDE यहाँ पे प्रीडोमिनेंट होते हैं, ब्रांच चेन ALDEHYDE जो होते हैं वो प्रीडोमिनेंट होते हैं जो लीनियर मॉलिक्यूल, जो लीनियर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके मुकाबले, ठीक है, which are more desired. Actually हमको लीनियर मॉलिक्यूल ज़्यादा चाहिए होते हैं इंडस्ट्रियली, अगर मैं बात करूं जैसे जो डिटर्जेंट्स वगैरह होते हैं, वी वांट लीनियर। तो यही दो इसके थोड़े से डिसएडवांटेजेस है, बाकी मुझे नहीं लगता कोई इसका और बड़ा डिसएडवांटेजेस मैंने तो अभी तक नहीं पढ़ा होगा, तो किसी बुक में लिखा होगा तो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैकेनिज्म मैंने समझा दिया है कैसे होता है, ठीक है, और इसमें मुझे नहीं लगता और कुछ पढ़ने की ज़रूरत है। इसमें गेट में क्वेश्चंस आते हैं, याद रखना। और C S I R NET का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो इंडिया में C S I R NET का, तो इन दो पेपर्स में जो कि एम एस सी के बाद दिए जाते हैं, इनमें इस पर अक्सर क्वेश्चन आते हैं एंड ट्रस्ट मी आते हैं। तो इस सीरीज़ में जो थर्ड CATALYST मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, जो थर्ड CATALYST हमारे पास होगा, उस CATALYST का नाम होगा वेकर, उस प्रोसेस का नाम होगा WACKER PROCESS, ठीक है। हम WACKER PROCESS की बात करेंगे जो कि मैं अगले वीडियो में पढ़ाऊंगा। इससे पहले मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने WILKINSON CATALYST के बारे में डिटेल में डिस्कशन किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप प्लीज़ उसको जाके देख लीजिएगा। और अगर अब तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करने की मेहरबानी नहीं करी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं थोड़ा प्रमोशन कर देता हूँ लास्ट में, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। चैनल सब्सक्राइब करने से मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि भाई हाँ मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ, लोग पसंद कर रहे हैं। अब तक तो आपने जितना प्यार दिया वो बहुत ज़्यादा काफ़ी है, अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, और हो सके तो चैनल के वीडियो को जाते जाते लाइक ज़रूर कर देना, और एक और मेहरबानी कर लेना कि वीडियो को शेयर कर देना, जो आप जैसे स्टूडेंट्स हमें देख रहे हैं उन तक हम ये पहुंचा सकें। Till then bye bye, take care and God bless you all.